तो आज बाप दादा बोले, मीठे बच्चे, यही संगम युग है जब आत्मा और परमात्मा का संगम मेल होता है। सतगुरु एक ही बार आकर बच्चों को सत्य ज्ञान दे, सत्य बोलना सिखलाते हैं। ध्यान से सुनना। आज बाबा ने बताया है Murli कैसे सुननी चाहिए। बाप <clears throat> तो बाबा ने आज क्या कहा Murli में? हेडिंग है सतगुरु बाप, फिर से यही संगम है जब आत्मा और परमात्मा का यह संगम अर्थात मेल होता है। सतगुरु एक ही बार आकर के बच्चों को सत्य ज्ञान देकर सत्य बोलना सिखलाते हैं। समझ गए? अभी प्रश्न सुनाया, किन बच्चों की अवस्था बहुत फर्स्ट क्लास रहती है? और दूसरा प्रश्न, Murli सुनते समय अपार सुख की भासना किन बच्चों को आती है? पूछते रहना अपने आप से। देखो कितने आज के नए वर्ष के कितने अच्छे अच्छे वरदान बाबा के। पहले प्रश्न का जवाब, जिनकी बुद्धि में रहता है ये सब कुछ बाबा का है। हर कदम श्रीमत लेने वाले हैं। दो बातें। तीसरी बात, पूरा त्याग करने वाले बच्चों की अवस्था बहुत फर्स्ट क्लास रहती है। यात्रा लंबी है, इसलिए ऊंचे बाप की ऊंची मत सदा लेते रहना है। समझ गए? यात्रा ऊंची है, लंबी है, इसलिए सदा ऊंचे बाप की ऊंची मत लेते रहना है। नोट कर दे डायरी में भी और अपने बुद्धि में भी। दूसरा प्रश्न, Murli सुनते समय अपार सुख किन बच्चों को भासता है?
जो समझते हैं, जवाब आया किसको भासता है? हाँ, किसको भासता है अपार सुख? बोलो, देखो जवाब नहीं समझ में आया, हाथ नहीं उठाया फट से। जो समझते हैं हम शिव बाबा की Murli सुन रहे, जो समझते हैं हम शिव बाबा की Murli सुन रहे हैं, भले अभी कोई भी सुनाए, याद रहे हम शिव बाबा के महावाक्य सुन रहे हैं। ये Murli शिव बाबा ने ब्रह्मा तन से आकर के सुनाई है। मोस्ट बिलवेड बाबा, बोलो अपने अंदर में, मोस्ट बिलवेड, बोलो आवाज से, मोस्ट बिलवेड बाबा हमें सदा सुखी मनुष्य से देवता बनाने के लिए ये ज्ञान रतन दे रहे हैं, ये Murli सुना रहे हैं। Murli सुनते सुनते यह स्मृति बनी रहेंगी तो सुख भासेगा। अच्छा, आज का Murli का गीत प्रीतम आन मिलो, ये रमेश भाई का फेवरेट गीत होता था। पहले पहले बाबा को, बाबा बॉम्बे में आए थे और वहाँ पहले बाबा को रमेश भाई ने ये प्रीतम आन मिलो बड़ी लगन से सुनाया था। <clears throat> पीछे अक्षर तो दूसरे है। प्रीतम आन मिलो दुखिया जिया पुकारे, प्रीतम आन मिलो, गीत के अक्षर ऐसे हैं। तो बाबा ने कहा है ये दुखिया जिया तो दुख धाम में ही होते हैं, सुखी जीवात्माएं सुख धाम में होती हैं। सभी भक्तों का प्रीतम एक है, जिसको ही याद किया जाता है उनको प्रीतम भी कहा जाता है। याद करते हैं दुख हरता सुख करता। जब दुख होता है तो कौन बैठ समझाते हैं? सच्चा सच्चा प्रीतम, सच्चा बाप, सच्चा शिक्षक, सच्चा सतगुरु, सभी का प्रीतम वो एक ही है। परंतु प्रीतम आता कब है ये कोई जानता नहीं है। प्रीतम स्वयं आकर के अपने भक्तों को, अपने बच्चों को बताते हैं, मैं आता ही हूँ कभी सिर्फ संगम युग पर एक ही बार, सारे kalpa में एक ही बार मेरा आना और जाना, उसका जो बीच, उसको संगम का कहा जाता है। और सभी आत्माएं तो बहुत बार जन्म मरण के चक्कर में आती रहती हैं, परंतु मैं एक ही बार आता हूँ। मैं सतगुरु भी तो एक ही हूँ, बाकी गुरु कहलाने वाले तो अनेक हैं, उन्हों सतगुरु नहीं कहेंगे, क्योंकि वो कोई सत्य नहीं बोलते हैं। वो सत परमात्मा को बड़ी बात तो सत परमात्मा को जानते ही नहीं है। जो सत को जान जाते हैं वो सदा सत्य बोलते हैं। वो सतगुरु है ही सत्य बोलने वाला सच्चा सतगुरु। सच्चा सतगुरु, सच्चा बाप, सच्चा शिक्षक स्वयं ही आकर के बताते हैं, मैं संगम युग पर ही आता हूँ, मेरी आयु इतनी ही है, जितना समय मैं आता हूँ उतनी ही मेरी आयु है। पतितों को पावन बनाकर ही जाता हूँ। जब से मेरा जन्म हुआ, बाप अपना परिचय आज को किन शब्दों में दे रहा है, जब से मेरा जन्म हुआ है तब से मैं सहज राजयोग सिखाना आरंभ करता हूँ। देखो आज दूसरे शब्दों में रोज बाबा का कोई ना कोई परिचय बाबा देते ही रहते हैं। आज इन शब्दों में दे रहा है, जब से मेरा जन्म हुआ तब से मैं सहज राजयोग सिखाना आरंभ करता हूँ। फिर जब सिखा करके पूरा करता हूँ तो पतित दुनिया विनाश को पा लेती है और मैं फिर वापस चला जाता हूँ। बस मैं इतना ही समय आता हूँ।
शास्त्रों में तो कोई टाइम ही नहीं दिखाया है कि शिव बाबा कब जन्म लेते हैं, कितना दिन भारत में रहते हैं। ये तो बाप स्वयं ही आकर के बताते हैं, मैं आता ही हूँ संगम पर। संगम युग की आद, संगम युग का अंत, गोया मेरे आने की आद और मेरे जाने का अंत। बाकी मध्य में बैठ मैं राजयोग सिखाता हूँ। बाप अपना परिचय स्वयं ही आकर बताते हैं, मैं इनकी वानप्रस्थ अवस्था में आता हूँ, पराए देश और पराए तन में। तो मेहमान हुआ ना, मैं इस रावण की दुनिया में मेहमान ठहरा। इस संगम युग की महिमा बड़ी भारी जबरदस्त है। बाप आते ही हैं रावण राज का विनाश करके राम राज की स्थापना करने। शास्त्रों में तो बहुत दंत कथाएं बना दी हैं। शास्त्रों में सत्य बात तो कोई है ही नहीं। रावण को जलाते ही आते हैं। सारी सृष्टि वास्तव में इस समय सारी सृष्टि लंका जैसी है। जैसे सिलान को लंका, सिर्फ सिलान को लंका नहीं कहा जाता है, ये तो सारी सृष्टि रावण के रहने का स्थान है, अर्थात शोक वाटिका है। सभी बेचारे दुखी है। बाप कहते हैं मैं इसको अशोक वाटिका अथवा हेवन बनाने के लिए आता हूँ। हेवन में सभी धर्म तो होते ही नहीं है, वहाँ था ही एक धर्म जो अभी नहीं है। जो वहाँ धर्म था सतयुग में, अभी वो है ही नहीं। अब फिर से मैं देवता बनाने ये राज योग सिखला रहा हूँ। सभी तो नहीं सीखेंगे, जितने अभी दुनिया में जितनी संख्या है सभी तो नहीं सीखेंगे। मैं भारत में ही आता हूँ, भारत में ही स्वर्ग होता है। क्रिश्चियन लोग भी देखो हेवन को मानते हैं, कहते हैं left for heavenly abode, God father के पास गया। बाकी हेवन को समझते थोड़े ही हैं, हेवन अलग चीज है। तो बाप समझाते हैं कि मैं कब और कैसे आता हूँ, आकर के त्रिकालदर्शी बनाता हूँ। त्रिकालदर्शी और कोई होता ही नहीं है।
सृष्टि के आदि मध्य अंत को तो मैं ही जानता हूँ। अब कलयुग का विनाश होना है, ये निश्चित मानो। आसार भी तो देखने में आ रहे हैं। समय वही ये संगम का है, एक्यूरेट टाइम, कुछ और कुछ नहीं कह सकते। बाकी हाँ, राजधानी पूरी स्थापन हो जाएंगी और बच्चे सभी कर्मातीत अवस्था को पाएंगे, तब ये ज्ञान खत्म हो जाएगा, लड़ाई आरंभ हो जाएंगी। मैं भी, बाप कहते हैं, मैं भी अपना पावन बनाने का पाठ पूरा करके चला जाऊंगा। देवी देवता धर्म फिर से स्थापन करना, बाप कहते हैं ये मेरा ही पार्ट है। भारतवासी इन बातों को कुछ भी जानते नहीं हैं। देखो अब शिवरात्रि तो मनाते हैं जरूर, शिव बाबा ने शिवरात्रि मनाते हैं तो जरूर है, शिव बाबा ने कोई कार्य तो आकर के किया ही होगा। उन्होंने फिर कृष्ण का नाम डाल दिया है। ये तो कामन भूल देखने में आती है। <clears throat> शिव पुराण आदि किसी शास्त्र में भी ये नहीं है कि शिव बाबा आकर के योग सिखाते हैं। वास्तव में हर एक धर्म का एक एक शास्त्र है। देवता धर्म का भी वास्तव में एक शास्त्र होना चाहिए, परंतु उसका रचता कौन, शास्त्र भी कौन रचे, इसमें ही बेचारे मूंझ गए हैं। अच्छा, बाप समझाते हैं, मुझे जरूर ब्रह्मा के द्वारा ही आकर के ब्राह्मण धर्म रचना पड़े। ब्रह्मा मुख वंशावली ही ब्रह्मा कुमारी ब्रह्मा कुमार ठहरे। बहुतों के नाम बदली हुए, उनसे बहुत भागंती हो गए, साथ में रिप्लेस भी होते हैं। बाकी कहीं भागंती गए तो और भी देखो अभी कितनी संख्या है बहुतों के। बाकी देखा गया है नाम से नाम बदली करने से कोई फायदा नहीं, वो तो भूल भी जाते हैं, जो भागंती हो गए वे तो भूल भी जाते हैं। और अभी हम लोगों का वही नाम चल रहा रहा है जो बाबा ने हम लोगों को दिया है। वास्तव में तुमको योग लगाना है एक बाप से।
नाम शरीर का मिलता है, आत्मा का तो नाम होता भी नहीं है। आत्मा चौरासी जन्म लेती है, हर जन्म में उनका नाम, रूप, देश, काल सब बदल जाता है। ड्रामा में कोई को भी जो एक बार पार्ट मिला वो फिर से नहीं मिलता, उसी रूप में फिर कभी भी पार्ट बजा नहीं सकते। एक ही बार वो पार्ट बजाते हैं, वही पार्ट फिर पांच हजार वर्ष के बाद ही बजाएंगे। ये बात तो समझी हुई है ना। कल्प की ये ड्रामा सारे कल्प चलता है और हर कल्प रिपीट होता है। ऐसे नहीं कि कृष्ण उसी नाम रूप से फिर कभी आ सकता है, नहीं, ये तो जानते हैं। आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है तो दूसरे शरीर का फीचर आदि एक भी दूसरे से नहीं मिलता। पांच तत्वों के अनुसार फीचर्स बदलते रहते हैं। कितने फीचर्स हैं, परंतु ये सब पहले से ही ड्रामा में नोंद है, नया कुछ नहीं बनता है। अब शिवरात्रि मनाई जाती है, जरूर शिव आया है, वही सारी दुनिया का प्रीतम है। लक्ष्मी नारायण व राधे कृष्ण व ब्रह्मा विष्णु आदि कोई प्रीतम नहीं है, गॉड फादर ही प्रीतम है। तो बाप तो जरूर बच्चों को वर्षा देते हैं ना, इसलिए बाप बहुत प्यारा लगता है। बाप कहते हैं बच्चे मुझे याद करो, क्यों? क्योंकि तुमको मेरे से ही तो वर्षा पाना है। बच्चे जानते हैं, क्या जानते हो? हाँ, क्या जानते हैं? इस पढ़ाई के अनुसार सूर्यवंशी देवता व चंद्रवंशी क्षत्रिय जाकर बनेंगे। वास्तव में सभी भारतवासियों का धर्म एक होना चाहिए, परंतु देवता धर्म का नाम ही बदल दिया। देवता धर्म नाम बदल करके हिंदू नाम रख दिया। क्योंकि अब उन्होंने दैवी गुण, देवता दैवी गुण संपन्न, अभी उन्होंने दैवी गुण है ही नहीं। अभी फिर से बाप बैठ करके तुम्हारे को दैवी गुण धारण कराते हैं।